आज से कुछ साल पहले मैंने धातु और अधातु पर वीडियो बना रखा है, लेकिन उस पर एक भी व्यूज नहीं है। तो भाई साहब मैं आज सीधा सीधा कह दे रहा हूँ, अगर आज आपको धातु और अधातु ना समझ में आएगा ना, वादा है कि आपको कहीं नहीं आएगा। आप सबको क्लियरली दिख रहा है धातु और अधातु, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबको बहुत ही आसानी से दिख रहा है धातु, ओके। धातु को इंग्लिश में कहते हैं metal, ये आप सबको पता ही है। गाइज मैंने यहाँ पर क्या लिख रखा है देखिए, यहाँ पर मैंने लिख रखा है कि जो भी पदार्थ, जो भी पदार्थ चमकता हो, पीटने पर फैलता हो, एक भाग को गर्म करने पर दूसरा भाग भी गर्म हो जाता हो, जिसमें विद्युत धारा आर पार होता हो, जिस, जिसमें आवाज़ निकलता हो, भाई साहब ये सब चीज़ जिस भी चीज़ों में आपको देखने को मिलेगा वही हमारा होता है धातु। गाइज आपको धातु के बारे में आया कि नहीं आया? मैं आपको सीधे सीधे कह दे रहा हूं कि जिस भी पदार्थ, जैसे आपने लोहा देखा है, लोहा और एक लकड़ी, लकड़ी और लोहा में कौन चमकेगा? तो भाई साहब लोहा हमारा चमकेगा। तो जो भी पदार्थ चमकेगा और जिसको हम पीटेंगे और वो फैलेगा, और जिसको अगर हम गर्म करें, मतलब आग में जैसे ही गर्म करें तो उसका दूसरा भाग भी गर्म हो जाए, और जिसमें लाइन पार हो सके आर पार, और जिसको पीटेंगे ना तो आवाज़ निकल सके, जिस भी चीज़, ये सब चीज़ जिस भी चीज़ों में होती है वो चीज़ हमारा धातु होता है। धातु के बारे में अभी आया कि नहीं आया? धातु का एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहते हैं तो मैंने आसानी से यहाँ पर लिख रखा है लोहा, ठीक है। लोहा हमारा धातु है, और इसके बाद कील, जस्ता, तांबा, टीन, सोना आदि, ये सब हमारे क्या है, धातु हैं, ठीक है। तो आप इजीली समझ गए होंगे। अगर आपको आ गया हो तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, और नहीं आया हो तो आपका गलती है। अगर धातु आ गया हो तो अधातु कुछ भी नहीं है, बस धातु का उल्टा है। धातु में हमने यही पढ़ा कि जो चमकता हो और अधातु में कुछ नहीं है। तो आइए अब यहाँ पर अधातु को देख ही लेते हैं। तो यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं अधातु, और अधातु को इंग्लिश में कहते हैं non metal. यहाँ तक आपको क्लियर रहा होगा। गाइज यहाँ पर मैंने क्या लिख रखा है समझिए, यहाँ पर आप सबको दिख रहा है जो भी पदार्थ न चमकता हो, न पिटने पर फैलता हो, न एक भाग को गर्म करे तो दूसरा भाग गर्म होता हो, मतलब गर्म ही नहीं होता, उसका उल्टा आप समझिए, और ना जिसमें विद्युत धारा आर पार होता हो, और ना जिसमें आवाज़ निकलता हो, ये चीज़ जिस भी चीज़ों में होता है वो चीज़ हमारा अधातु कहलाता है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने आसानी से लिख रखा है लकड़ी।
लकड़ी को, लकड़ी आपको चमकता है कि नहीं? नहीं चमकता है। लकड़ी में अगर हम लकड़ी को पीटेंगे तो वो फैलेगा कि नहीं फैलेगा? नहीं फैलेगा। गाइस रबड़ नहीं, रबड़ तो फैलेगा ही, लेकिन वो वाला नहीं, पीटने पर नहीं, वो ऐसे ही फैलता है, ठीक है। और इसके बाद ईंट पत्थर, ये सब के पास अगर हम लाइन को पार करें तो क्या उसमें आसानी से लाइन पार हो जाएगा? नहीं होगा। हम सीधी सीधी यही कहना चाहते हैं कि धातु और अधातु पहचानना है तो सिंपल भाषा में आप याद रखिए, जिसमें बिजली पार होता हो उसे हम कहेंगे धातु, और जिसमें बिजली न पार होता हो उसे अधातु कहते हैं। लेकिन एक अपवाद याद रखिएगा, अधातु भी, अधातु भी एक होता है ग्रेफाइट अधातु, जिसमें बिजली आसानी से पार होता है। तो यहाँ तक की जानकारी में अगर आपको कोई भी चीज़ दिक्कत लगा हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा। और गाइज वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो बनता है। Bye bye, take care, best of luck.